चीनी विदेश मंत्रालय ने मंगलवार को कहा कि भारत को चीन पर संदेह करना बंद करने और बाधाओं में निर्माण की दिशा में काम करने के बजाय संबंधों को मजबूत करने के लिए बीजिंग के साथ काम करने की जरूरत है। गालवान घाटी में घातक झड़पों के एक साल बाद और नई दिल्ली के महीनों बाद द्विपक्षीय संबंध थे। बीजिंग द्वारा सीमा समझौतों के उल्लंघन से काफी क्षतिग्रस्त हुई है। दोनों देश धीरे धीरे द्विपक्षीय संबंधों में सुधार कर सकते हैं और सीमा मुद्दे का प्रबंधन करके और मतभेदों को विवाद में बढ़ने से रोककर व्यवहारिक सहयोग को बढ़ा सकते हैं। चीनी मंत्रालय ने विशेष रूप से हिंदुस्तान टाइम्स के साथ 15 जून की घातक झड़प के संदर्भ में शेयर किए गए एक बयान में कहा कि जिसने सैनिकों को छोड़ दिया, दोनों पक्षों की मौत उसी ने करवाई है। नई दिल्ली ने पूर्वी लद्दाख में चल रहे सीमा तनाव के लिए भारत को दोषी ठहराने के बीजिंग के प्रयासों को बार-बार खारिज करते हुए कहा है कि चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के सैनिकों ने पिछले साल मई में वास्तविक नियंत्रित रेखा के पार अवैध रूप से अतिक्रमण किया था। भारत के विदेश मंत्रालय ने भी विघटन प्रक्रिया पर भारत सरकार की स्थिति को स्पष्ट करते हुए कहा है कि LAC का कड़ाई से सम्मान और पालन किया जाना चाहिए, क्योंकि यह सीमावर्ती क्षेत्रों में शांति और शांति का प्रतीक है। बयान में कहा गया कि चीन भारत से सीमावर्ती क्षेत्रों में ढील देने की कठिन जीत की स्थिति को संजोने और दोनों देशों और सशस्त्र बलों के बीच संबंधित समझौतों और प्रारंभिक बैठकों का पालन करने का आग्रह करता है। इसमें कहा गया है कि भारत को चीन के साथ काम करना चाहिए और सीमावर्ती इलाकों में शांति बनाए रखने के लिए व्यवहारिक कदम उठाने चाहिए। चीनी विदेश मंत्रालय द्वारा संबंधों में सुधार की आवश्यकता की दुर्लभ स्वीकृति संबंध की स्थिति का संकेत है, जो दशकों में सबसे खराब स्थिति में से एक है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता के कार्यालय के बयान में कहा गया कि इसके द्वारा मैं इस बात पर जोर देना चाहूंगा कि दोनों पक्षों को दोनों देशों के नेताओं द्वारा बनाई गई रणनीतिक सहमति पर टिके रहना चाहिए। बिना पालन किए पड़ोसी देश के बीच आपसी विश्वास और सहयोग के सही रास्ते का पालन होना चाहिए। संदेह का गलत रास्ता और नकारात्मक कदम कभी नहीं उठाना चाहिए।